आज बात करेंगे types of mixture के बारे में जो type of mixture होते हैं हमारे कितने प्रकार के होते हैं और किस तरह से बनते हैं mixture की हम बात कर चुके है mixture क्या होता है one pure form को दूसरी pure form of हमारी substance है ये matter है उसमें जोट देना तो हमारा बन जाता है mixture बन जाता है इन दोनों का चल होता है homo यानि की same इसका मतलब होता है same तो same तरह के जिसकी अंदर जो सारी property है हर जगा uniform composition हो तो आप यह बोल सकते हैं same या uniform composition हो homo यानि की same या uniform composition तो इस तरह की composition आप इसका एक example लीजिए मानने जिए एक आपने beaker ले इस तरह से आपने एक कोई भी beaker ले लिया इस तरह या glass ले लिया थांच का उसके अंदर आपने water को डाल दिया अब इस water के अंदर आपने क्या किया copper sulfate powder को आपने इसमें डाल दिया मिला दिया आपको copper sulfate powder को आपने मिलाया चाहे आप एक चम्मच मिलाएं चाहे दो चम्मच मिलाएं अच्छी तरह से उसको मिला दे अब आप क्या देखेंगे इसके अंदर आप जब भी कहीं से भी आप इसको चैक कर लें जो सका color है सारे का change हो जाएगा अब इसका मतलब क्या है कि यह एक homogeneous mixture है इसके दर variable composition हो सकती है यानि कि एक चम्मच आपने डाला दो चम्मच डाला वो हो सकती है लेकिन जो इसका homogeneous mixture बनता है क्योंकि इसकी जो properties है uniform रहती है सारे mixture के अंदर और जो इसकी composition है वो uniform रहती है यानि कि हर एक जगा जो भी आप test करेंगे जहां से भी लेके same ही आ होता है हम उसको homogeneous mixture बोलते हैं लेकिन अगर क्या हो आप इसी तरह एक container ले उसके अंदर water को ले water को लेने के बाद इसके अंदर आप अलग-अलग तरह की चीज़ें डाल दें इसके अंदर आपने क्या किया sodium chloride को डाल दिया sodium chloride आपने डाला इसी तरह से इसमें और कुछ चीज के डाल देते हैं तो salt आप डाल सकते है इसदृफर आप डाल सकते हैं कुछ भी आपने इसके डाल दिया आप देखिए जो sodium chloride है वो अलग guitar से mix अगा जो salt के particle है वो अलग तरह से mix होंगे sulfur के particle है अलग-तरह से mix होंगे तो यह uniform composition नहीं बनती और ना ही uniform properties बन थी है इसकी uniformly concentration आपको पाई जाएगी, यहां में कुछ ज़्यादा मिलेंगे, यहां में कुछ कम मिलेंगे इस तरह से, तो इस तरह का जो solution होता है इसके लए non uniform composition आप इसको बोल सकते हैं इसमें uniform composition थी, यह non uniform composition बनाता है, यानकि अलग-अलग पार्ट पे अलग-अलग तरह की आपको इसकी मात्रा मिलेगे और प्रॉपर्टी मिलेगे इस तरह के solution को हम बोलते हैं Heterogeneous solution Homogeneous uniform composition के साथ Heterogeneous non-uniform composition के साथ आपको मिलता है Uniform composition and uniform जो प्रॉपर्टी है सेम रहेंगी लेकिन इसके इंदर non-inform composition के कारण अलग-अलग जगार पे अलग-अलग properties होंगी तो इसलिए इसको हम बोलते हैं heterogeneous mixture तो thank you वीडियो देखने के लिए और ज़्यादा updated वीडियो के लिए आप हमारे चैनल ग्यान लोपे हमें subscribe कर सकते हैं Thank you